नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं Microsoft Excel में fully automatic invoice कैसे बनाते हैं, इसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा। तो जानने के लिए वीडियो को एकदम लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक फॉर्मेट को यहाँ पे डिज़ाइन किया है। एक invoice के फॉर्मेट है। यहाँ पे सबसे पहला जो है, यहाँ पे बिल टू में आप देख सकते हो नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर, इसके बाद डेट, invoice नंबर और नीचे यहाँ पे दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पे serial number, description, quantity, unit price और अमाउंट को लिया है। और इसके साथ ही नीचे यहाँ पे देखिए total amount, C G S T, S G S T and grand total को भी कैलकुलेशन किया है। दोस्तों यहाँ पे मैंने जो invoice बनाया है ये फुल्ली ऑटोमेटेड है। इसमें आप अपने हिसाब से डेटा जब एंट्री करोगे तो ऑटोमेटिकली वो सारा कैलकुलेशन होता जाएगा। अब इसका प्रिंट प्रीव्यू कैसा होगा, जस्ट कंट्रोल F2 press करने के साथ ही यहाँ पे देखिए प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन आएगा, या फिर आप कंट्रोल P भी प्रेस कर सकते हो प्रिंट करने के लिए। ये देखिए ये है मेरा पूरा invoice. अब इसको आप इजीली प्रिंट करके अपने कस्टमर को दे सकते हो। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल ऐसा ही एक invoice डिज़ाइन करके दिखाऊंगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एक्सेल के एक नए पेज को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सबसे पहला जो रो है यहाँ पे आपको लिखना है अपने कंपनी का नाम। इसके बाद नीचे आना है और यहाँ पे आपको लिखना है कंपनी का एड्रेस। फिर आपको नीचे यहाँ पे आना है, यहाँ पे लिखना है मोबाइल नंबर और लास्ट में आपको लिखना है ईमेल आईडी। अब मैं दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट रो को सिलेक्ट करूँगा, सिलेक्ट करके इनको मार्च कर लूँगा। जस्ट होम टैब में जाना है आपको और यहाँ से मार्ज एंड सेंटर में जाके क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही ये सेल मार्ज हो जाएंगे और इसके साथ ही मैं यहाँ पे फॉन्ट साइज़ को भी थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लूँगा। जस्ट इसके साइज़ को यहाँ पे इंक्रीज़ करेंगे। उसके बाद नीचे एड्रेस के सेल को सिलेक्ट करेंगे और इनको भी मैं यहाँ पे मार्ज कर लूँगा। फिर मैं मोबाइल नंबर को भी सिलेक्ट करके मार्ज करूँगा और ईमेल आईडी के सेल को भी सिलेक्ट करके मार्ज कर लूँगा। अब मैं दोस्तों नीचे एक रो को छोड़ के यहाँ पे इन सेल को सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करके इनको भी मैं यहाँ पे मार्ज एंड सेंटर में क्लिक करके मार्ज करूँगा और यहाँ पे मैं लिखूँगा invoice. लिखने के बाद इसको मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके इसके साइज़ को भी मैं यहाँ पे थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लूँगा। जस्ट यहाँ से साइज़ को इंक्रीज़ करेंगे और इसको बोल्ड में क्लिक करके बोल्ड कर देंगे। फिर एक रो को छोड़ के नीचे यहाँ पे मैं कुछ सेल को सिलेक्ट करूँगा, यहाँ से यहाँ तक सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इनको मैं यहाँ पे मार्ज एंड सेंटर में क्लिक करके मार्ज कर दूंगा और यहाँ पे मैं लिखूंगा बिल टू। लिखने के बाद मैं नीचे चलाऊंगा और यहाँ पे मैं लिखूंगा नेम। नेम लिखने के बाद नीचे आऊँगा, यहाँ पे लिखूंगा एड्रेस और इसके नीचे मैं यहाँ पे लिखूंगा मोबाइल नंबर।
अब मैं इस कॉलम को थोड़ा सा बड़ा कर लूँगा। जस्ट कॉलम के बॉर्डर में जाके आपको लेफ्ट क्लिक करके इसको बड़ा कर लेना है। तो ये हो गया। और इसके साथ ही एड्रेस के जो रो है इसको मैं यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा कर लूँगा क्योंकि आपको यहाँ पे कस्टमर का एड्रेस लिखना है। अब मैं यहाँ पे इस पूरे शीट को सिलेक्ट करूँगा। इसके लिए आपको ठीक यहाँ पे जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही पूरा शीट जो है वो यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको जाना होगा होम टैब में और इसका जो अलाइनमेंट है उसको मैं यहाँ पे मिडिल में सेट कर दूंगा। और इसके साथ ही फॉन्ट बॉक्स से अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल अप्लाई कर दूंगा। आप यहाँ से किसी भी फॉन्ट को अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद मैं यहाँ पे जो कंपनी का नाम है इसको मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके इसको थोड़ा सा बोल्ड कर दूंगा। इसके बाद मैं यहाँ पे बिल टू के एकदम राइट साइड में जाके यहाँ पे लिखूंगा डेट और नीचे मैं लिखूंगा invoice नंबर। इसके बाद मैं यहाँ पे इनको सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊँगा होम टैब में और इसके अलाइनमेंट को मैं यहाँ पे राइट सेट कर दूंगा। जस्ट यहाँ से आपको राइट अलाइनमेंट में जाके क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे दोनों बॉक्स को मैं सिलेक्ट करूंगा और इसका मैं बॉर्डर अप्लाई करूंगा। इसके लिए आपको बॉर्डर बटन में जाना है और यहाँ से आपको ऑल बॉर्डर में जाके क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए बॉर्डर जो है वो यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। अब मैं यहाँ पे एक रो को छोड़ के नीचे चलाऊंगा और यहाँ पे लिखूंगा सीरियल नंबर। सीरियल नंबर लिखने के बाद राइट साइड में जाऊंगा और यहाँ पे मैं लिखूंगा डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन को लिखने के लिए मैं यहाँ पे कुछ सेल को सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करके इसको मार्च करूंगा और यहाँ पे मैं लिखूंगा डिस्क्रिप्शन। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा क्वांटिटी। क्वांटिटी के बाद मैं लिखूंगा यूनिट प्राइस और लास्ट में मैं लिखूंगा अमाउंट। अमाउंट लिखने के बाद इन कॉलम को मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर लूँगा, मतलब कि अपने हिसाब से थोड़ा सा बड़ा कर लूँगा। तो ये हो गया। अब मैं यहाँ पे serial number, description, quantity, unit price और अमाउंट को सिलेक्ट करूंगा और इसके अलाइनमेंट को होम टैब में जाके सेंटर कर दूंगा और इनको थोड़ा सा यहाँ पे बोल्ड कर लेंगे। दोस्तों अब मैं यहाँ पे कंपनी नेम को सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊंगा होम टैब में और यहाँ से एक अच्छा सा बैक कलर को अप्लाई कर देंगे। सेम प्रोसेस फॉलो करके मैं यहाँ पे invoice के सेल को भी सिलेक्ट करूंगा और इसका एक बैक कलर और एक फोर कलर मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा। अब मैं यहाँ पे बिल टू के सेल को भी सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे एक अच्छा सा बैक कलर और एक फोर कलर को अप्लाई कर दूंगा। इसके बाद मैं यहाँ पे डेट और invoice नंबर को सिलेक्ट करूंगा और इनको मैं यहाँ पे थोड़ा सा बोल्ड कर दूंगा और इसके साथ ही name, address and mobile number को भी मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके बोल्ड कर दूंगा। अब मैं दोस्तों यहाँ पे इन रो को थोड़ा सा बड़ा कर लूँगा। जस्ट यहाँ पे आपको पहला रो को सिलेक्ट करना है, नेम के इस रो को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से बॉर्डर में क्लिक करके इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। इसके बाद नीचे के बहुत सारे रो को मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा। मल्टीपल सिलेक्ट करने के बाद जस्ट किसी भी एक रो के बॉर्डर में जाके क्लिक करके इसको बड़ा करेंगे तो सारा रो जो है वो यहाँ पे बड़ा हो जाएगा। ये देखिए। अब मैं दोस्तों यहाँ पे नेम के सेल को सिलेक्ट करूँगा। नेम के यहाँ पे कुछ सेल को सिलेक्ट करके इसको मर्ज करेंगे। फिर मैं एड्रेस के सेल को भी सिलेक्ट करूंगा, इसको भी मैं यहाँ पे मर्ज कर लूंगा। फिर मैं मोबाइल नंबर के सेल को सिलेक्ट करूंगा और इनको भी मैं यहाँ पे मर्ज कर लूंगा। यहाँ पे आप अपने कस्टमर का नाम, एड्रेस और मोबाइल नंबर लिख सकते हो। इसके साथ ही यहाँ पे मैं बिल टू का जो रो है इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा कर दूंगा तो देखने में अच्छा लगेगा। ये देखिए।
अब मैं दोस्तों मैं यहाँ पे serial number, description, quantity, unit price और अमाउंट में बॉर्डर अप्लाई करूँगा। इसके लिए सबसे पहले मैं सीरियल नंबर को सिलेक्ट करूँगा, चला जाऊँगा होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद यहाँ से देखिए बॉर्डर बटन में आपको जाके क्लिक करना है और यहाँ से आपको Outside बॉर्डर में जाके क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही ये देखिए बॉर्डर अप्लाई हो चुका है। सेम प्रोसेस फॉलो करके डिस्क्रिप्शन में भी मैं Outside बॉर्डर को अप्लाई करूँगा, क्वांटिटी में, यूनिट प्राइस में और अमाउंट में सेम बॉर्डर मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा। फिर मैं यहाँ पे सीरियल नंबर, डिस्क्रिप्शन इनको सिलेक्ट करके इनमें भी Outside बॉर्डर को अप्लाई कर दूंगा और एक अच्छा सा बैक कलर मैं यहाँ से चूज़ करके अप्लाई कर दूंगा। जस्ट यहाँ से आप किसी भी कलर को अप्लाई कर सकते हो। तो ये कलर में क्लिक करके मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा। अब मैं invoice के एकदम नीचे चलाऊंगा और यहाँ पे मैं कुछ सेल को मार्च करूंगा। इन दोनों सेल को मैं सिलेक्ट करूंगा, सिलेक्ट करके मार्च करूंगा और यहाँ पे मैं लिखूंगा टोटल अमाउंट। अब मैं यहाँ पे नीचे और दो सेल को सिलेक्ट करूंगा और इनको मैं यहाँ पे मार्च करूंगा और यहाँ पे मैं लिखूंगा CGST और ब्रैकेट पे मैं लिखूंगा 9%। इसके बाद नीचे और दो सेल को मैं यहाँ पे मार्च करूंगा और यहाँ पे लिखूंगा SGST bracket में 9%। दोस्तों मैं यहाँ पे 9%, 9% टोटल 18% अप्रॉक्स GST पकड़ के मैं यहाँ पे काम करूँगा। आप यहाँ पे अपने हिसाब से GST को ऐड कर सकते हो अपने आइटम के अनुसार। फिर मैं नीचे और दो सेल को मार्च करूँगा। मार्च करने के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा ग्रैंड टोटल। अब मैं दोस्तों इन चारों को सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊंगा होम टैब में और इसके अलाइनमेंट को मैं यहाँ पे राइट सेट कर दूंगा। फिर मैं यहाँ पे इनको सिलेक्ट करूंगा, इन सारे सेल को सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊंगा होम टैब में और इसके बॉर्डर को मैं यहाँ पे ऑल बॉर्डर अप्लाई कर दूंगा। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पे बॉर्डर अप्लाई हो चुका है। अब मैं नीचे चलाऊंगा और नीचे और यहाँ पे मैं लिखूंगा ऑथोराइज सिग्नेचर। इसके लिए मैं यहाँ पे तीन सेल को सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊंगा होम टैब में और यहाँ से बॉर्डर बटन में क्लिक करने के बाद बॉटम बॉर्डर में जाके क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए एक लाइन ऐड हो चुका है। अब मैं नीचे इन तीन सेल को सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करके इनको मैं यहाँ पे मार्च करूंगा और यहाँ पे लिखूंगा ऑथोराइज सिग्नेचर। अब मैं इसको थोड़ा बोल्ड कर दूंगा। जस्ट होम टैब में आपको यहाँ पे बोल्ड में जाके क्लिक करना है। इसके बाद मैं यहाँ पे इन सारे को भी सिलेक्ट करके इनको भी मैं यहाँ पे बोल्ड कर दूंगा। तो दोस्तों ये हो गया मेरा डिज़ाइन। अब इसका प्रिंट कैसे आएगा आपको दिखाते हैं। जस्ट कंट्रोल पी आपको प्रेस करना है। प्रेस करने के साथ ही प्रिंट का एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको आपके invoice का प्रिंट प्रीव्यू दिखाएगा। यहाँ पे देखिए मेरा जो पूरा invoice है वो यहाँ पे नहीं आया है। इसके लिए आपको थोड़ा सा इसके साइज़ को थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे नॉर्मल व्यू में आऊँगा और यहाँ पे आपको इन कॉलम को थोड़ा सा छोटा कर लेना है डिस्क्रिप्शन के। इनको मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके थोड़ा सा छोटा कर दूंगा और इसके बाद मैं चला जाऊंगा पेज लेआउट टैब में। पेज लेआउट टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है मार्जिन में और यहाँ से कस्टम मार्जिन में जाके आपको क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से लेफ्ट और राइट मार्जिन को वन इंच में सेट कर लेना है। मैं लेफ्ट को भी वन में सेट करूँगा और राइट को भी वन में। सेट करने के बाद जस्ट सिंपली आपको एक बार ओके में आके क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए मार्जिन जो है वो यहाँ पे सेट हो चुका है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू दिखाता हूँ। जस्ट कंट्रोल पी प्रेस करेंगे, ये देखिए मेरा पूरा invoice जो है वो यहाँ पे आ चुका है। अब मैं दोस्तों यहाँ पे नॉर्मल व्यू में चलाऊंगा और यहाँ पे देखिए दोस्तों डिस्क्रिप्शन का जो पार्ट है मैं इसको थोड़ा पहले सेट कर लूँगा। इसके लिए डिस्क्रिप्शन के एक एक रो को मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा और इनको मैं यहाँ पे मार्ज कर लूँगा। जस्ट सिलेक्ट करेंगे और मार्जिन सेंटर में जाके क्लिक करना है। फर्स्ट रो को मार्ज करने के बाद आपको सिर्फ जस्ट इनको सिलेक्ट करना है और कंट्रोल वाई प्रेस करना है तो मार्ज होता जाएगा ऑटोमेटिकली। सिलेक्ट करने के बाद जस्ट कंट्रोल वाई आपको प्रेस करना है। तो दोस्तों ये हो गया मेरा डिज़ाइन का काम। अब मैं यहाँ पे वन बाय वन फार्मूला को अप्लाई करके दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं डिस्क्रिप्शन में अप्लाई करूंगा एक लिस्ट को। इसके लिए आपको यहाँ पे अपने आइटम का पूरा डिटेल लिस्ट एक बनाना है आपको एक्सेल में। मैंने यहाँ पे शीट थ्री में एक लिस्ट यहाँ पे बनाया है, ये आइटम नेम और यहाँ पे उसका रेट मैंने यहाँ पे लिखा है। इन सारे आइटम के ऊपर बेस करके मैं एक लिस्ट यहाँ पे क्रिएट करूँगा। इसके लिए मैं चला जाऊँगा डिस्क्रिप्शन के फर्स्ट सेल में और यहाँ से आपको जाना है डेटा टैब में। डेटा टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है डेटा वैलिडेशन में और यहाँ से आपको डेटा वैलिडेशन में क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही डेटा वैलिडेशन का एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ से आपको चूज करना है लिस्ट को। लिस्ट को चूज करने के बाद आपको यहाँ पे सोर्स में क्लिक करना है, फिर आपको जाना है शीट थ्री में और सारे आइटम का नाम आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद जस्ट सिंपली एक बार ओके में आके क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए डिस्क्रिप्शन में एक ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट हो चुका है। अब आप यहाँ से किसी भी आइटम को चूज करके डिस्क्रिप्शन में ऐड कर सकती हो। अब मैं इस फॉर्मूला को डिस्क्रिप्शन के सारे सेल में ऐड करूंगा। इसके लिए यहाँ से क्लिक करके ड्रैग करके ऑटो फिल कर देंगे। अब मैं इसके बॉर्डर को यहाँ पे थोड़ा सा ठीक कर लूँगा। जस्ट इनको सिलेक्ट करेंगे, इन सारे सेल को सिलेक्ट करने के बाद चले जाएंगे होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद यहाँ से बॉर्डर्स में क्लिक करके मैं यहाँ पे नो बॉर्डर में जाके क्लिक कर दूंगा तो बॉर्डर रिमूव हो जाएगा। इसके बाद मैं नीचे के इन सेल को मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊँगा बॉर्डर बटन में और यहाँ से मैं Outside बॉर्डर में जाके क्लिक करके बॉर्डर को अप्लाई कर दूंगा। इसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है क्वांटिटी। क्वांटिटी लिखने के बाद आपको यहाँ पे यूनिट प्राइस को लेना है। यूनिट प्राइस में देखिए शीट थ्री में जो आपका रेट लिखा है ये आपका यूनिट प्राइस आएगा। जब भी मैं डिस्क्रिप्शन में किसी भी आइटम को चूज़ करूंगा, चूज़ करने के साथ ही ऑटोमेटिकली यूनिट प्राइस जो है वो यहाँ पे आ जाएगा। इसके लिए आपको यहाँ पे वी लुकअप का एक सिंपल फार्मूला लिखना है। इसके लिए मैं यहाँ पे फार्मूला में लिखूंगा equal V lookup. V lookup लिखने के बाद जस्ट आपको यहाँ पे फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको देना है लुकअप वैल्यू। तो यहाँ पे लुकअप वैल्यू मेरा जो है वो है डिस्क्रिप्शन।
तो मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन के फर्स्ट सेल को सिलेक्ट कर लूँगा, फिर देंगे कॉमा। कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे टेबल एरे देना है। टेबल एरे में आपको जाना है शीट थ्री में और यहाँ से आपको पूरा टेबल को सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद ऊपर यहाँ पे देखिए जो फॉर्मूला है वो आपको यहाँ पे दिखाएगा। इसके बाद आपको देना है कॉमा। कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे कॉलम इंडेक्स आपको देना है, मतलब कि आपका जो रेट है वो कितने नंबर कॉलम में है। यहाँ पे मेरा दो नंबर कॉलम में है। कॉमा देने के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा टू, फिर देंगे कॉमा। कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे वैल्यू को फॉल्स कर लेना है। इसके लिए आपको यहाँ पे लिखना होगा ज़ीरो। ज़ीरो लिखने के बाद जस्ट ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर करना है। एंटर करने के साथ ही यूनिट प्राइस का जो फॉर्मूला है वो यहाँ पे देखिए अप्लाई हो चुका है। लेकिन यहाँ पे कुछ एरर आया है, इसके लिए आपको यहाँ पे फॉर्मूला में थोड़ा करेक्शन करना है। फॉर्मूला में सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना होगा इफ एरर। इफ एरर लिखने के बाद जस्ट फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे। फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करने के बाद एकदम लास्ट में चलाएंगे, यहाँ पे देंगे कॉमा। कॉमा देने के बाद अगर आपका वैल्यू यहाँ पे मतलब कि ब्लैंक होगा तो यहाँ पे आपको double quotation open and close आपको यहाँ पे कर लेना है। जस्ट ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर करेंगे। मतलब कि जब भी डिस्क्रिप्शन का वैल्यू ब्लैंक होगा तो यूनिट प्राइस भी आपका यहाँ पे ब्लैंक चलाएगा। जब भी आप यहाँ पे किसी भी आइटम को चूज करेंगे तो इसके साथ ही देखिए यहाँ पे यूनिट प्राइस जो है वो यहाँ पे अपडेट होता जाएगा। अब मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जो आइटम है इसको मैं यहाँ पे डिलीट करूँगा। इसके बाद यूनिट प्राइस का जो फॉर्मूला है इसको एकदम ड्रैग करके लास्ट तक फिल कर दूंगा। तो ये हो गया फॉर्मूला अप्लाई करना। अब मैं यहाँ पे अमाउंट के फॉर्मूला को अप्लाई करूँगा। इसके लिए आपको यहाँ पे फॉर्मूला में लिखना है इक्वल। इक्वल देने के बाद आपको यहाँ पे क्वांटिटी इनटू यूनिट प्राइस, मतलब कि इक्वल, इक्वल देने के बाद आपको क्वांटिटी के फर्स्ट सेल को सिलेक्ट करना है इनटू यूनिट प्राइस के सेल को सिलेक्ट करके जस्ट एक बार एंटर कर देना है। दोस्तों यहाँ पे देखिए फॉर्मूला तो अप्लाई हो चुका है, लेकिन यहाँ पे देखिए कुछ एरर आया है। यहाँ पे भी आपको इफ एरर का फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। इसके लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा if error, then first bracket को ओपन करेंगे और लास्ट में जाएंगे कॉमा देने के बाद double inverted comma open and close करके ब्रैकेट को क्लोज करके एक बार एंटर करेंगे। इससे होगा कि जब भी आपका यूनिट प्राइस ब्लैंक होगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका जो अमाउंट है वो भी यहाँ पे ब्लैंक आएगा। यहाँ पे भी मैं फॉर्मूला को लास्ट तक ड्रैग करके ऑटो फिल कर दूंगा। इसके बाद मैं चलाऊंगा एकदम नीचे टोटल अमाउंट में। टोटल अमाउंट में आपको यहाँ पे फॉर्मूला लिखना है सम का। यहाँ पे लिखेंगे इक्वल सम। सम लिखने के बाद फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे और अमाउंट के टोटल सेल को, जितने भी सेल है इनको मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर दूंगा। सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही आपका टोटल अमाउंट का फॉर्मूला जो है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद मैं नीचे चलाऊंगा और यहाँ पे CGST को कैलकुलेट करूंगा। CGST जो टोटल अमाउंट है इसके ऊपर मैं यहाँ पे 9% कैलकुलेट करूंगा। इसके लिए आपको यहाँ पे फॉर्मूला लिखना है। फॉर्मूला में आपको लिखना होगा इक्वल। इक्वल देने के बाद आपको टोटल अमाउंट का जो सेल है इसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, इनटू नाइन परसेंट आपको लिख के जस्ट एक बार एंटर कर देना है। तो ये हो गया आपका CGST का फॉर्मूला। अब मैं सेम प्रोसेस फॉलो करके SGST को कैलकुलेट करूंगा। इक्वल, इसके बाद आपको टोटल अमाउंट के सेल को सिलेक्ट करना है, इनटू नाइन परसेंट लिखने के बाद जस्ट एक बार एंटर कर देना है। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए SGST का फॉर्मूला भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है।
अब मैं यहाँ पर कैलकुलेट करूँगा ग्रैंड टोटल को। इसके लिए आपको इन तीनों का एडिशन मतलब कि सम आपको यहाँ पे करना है। इसके लिए आपको यहाँ पे लिखना होगा इक्वल, इक्वल देने के बाद total amount plus C G S T plus S G S T. Just एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही ये टोटल का फॉर्मूला भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब मैं दोस्तों एक्सेल के यहाँ पे जो ग्रिड लाइन है इसको मैं यहाँ पे रिमूव करूँगा। ये साइड के जो बॉक्सेस है इनको मैं रिमूव करूँगा। इसके लिए आपको जाना होगा व्यू टैब में। व्यू टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है ग्रिड लाइन में। ग्रिड लाइन में क्लिक करके ग्रिड लाइन को रिमूव कर लेना है। तो ये देखिए एक्स्ट्रा जो लाइन्स थे वो सारे यहाँ पे रिमूव हो चुके हैं। अब मैं दोस्तों इन पूरे invoice को सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊँगा होम टैब में और यहाँ से बॉर्डर बटन में जाने के बाद यहाँ से मैं थिक बॉक्स बॉर्डर को अप्लाई कर दूंगा। अप्लाई करने के साथ ही यहाँ पे देखिए मेरे invoice के चारों साइड में एक थिक बॉक्स बॉर्डर अप्लाई हो चुका है। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पे एक invoice को बना के दिखाऊंगा। इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे बिल टू में नाम लिखूंगा। नाम लिखने के बाद मैं चलाऊंगा एड्रेस में। एड्रेस में मैं एड्रेस लिखूंगा। इसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखना है। लिखने के बाद आपको यहाँ पे डेट लिखना है। डेट में आपको यहाँ पे इक्वल टू डे लिख के फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन एंड क्लोज करना है। जस्ट एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही करेंट डेट जो है वो यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे invoice नंबर लिखना है। फिर मैं नीचे चलाऊंगा यहाँ पे सीरियल नंबर में, यहाँ पे लिखूंगा वन। इसके बाद मैं चलाऊंगा डिस्क्रिप्शन में। यहाँ पे आप किसी भी आइटम को ड्रॉप डाउन लिस्ट से चूज़ कर सकते हो। चूज़ करने के साथ ही यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली यूनिट प्राइस जो है वो अपडेट हो जाएगा। इसके बाद आपको कितना क्वांटिटी आपने सेल किया है वो आपको यहाँ पे लिखना है। इसके बाद देखिए लिखने के साथ ही ऑटोमेटिकली आपका जो अमाउंट है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा। फिर मैं नीचे चलाऊंगा और यहाँ पे देखिए टोटल अमाउंट जो है वो यहाँ पे कैलकुलेशन हो चुका है nine percent C G S T, nine percent S G S T और नीचे देखिए ग्रैंड टोटल ऑटोमेटिकली कैलकुलेशन हो चुका है। अब आप इस invoice में जितना मर्जी उतना आइटम को ऐड कर सकते हो। आइटम को ऐड करने के बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे देखिए यूनिट प्राइस ऐड हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे क्वांटिटी देना है। क्वांटिटी देने के साथ ही आपका अमाउंट जो है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा। नीचे total amount, C G S T, S G S T and grand total amount भी ऑटोमेटिकली कैलकुलेशन होता जाएगा। अब मैं इनको सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊंगा होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद इसके अलाइनमेंट को सेंटर सेट कर दूंगा। अब मैं यहाँ पे यूनिट प्राइस एंड अमाउंट को सिलेक्ट करके जस्ट यहाँ से सेपरेटर को ऐड करूंगा और नीचे यहाँ पे जो total amount, C G S T, S G S T amount है इनको भी मैं यहाँ पे सिलेक्शन करके जस्ट सेपरेटर को ऐड कर दूंगा। और इसके साथ ही नीचे के इन अमाउंट को मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद इनको बोल्ड कर दूंगा। अब मैं यहाँ पे और एक आइटम आपको ऐड करके दिखाऊंगा। जस्ट यहाँ पे आपको थ्री लिखना है। इसके बाद डिस्क्रिप्शन से आपको आइटम को चूज़ कर लेना है। ऑटोमेटिकली यूनिट प्राइस आ जाएगा और यहाँ पे आपको क्वांटिटी को दे देना है। क्वांटिटी देने के साथ ही ऑटोमेटिकली देखिए यहाँ पे अमाउंट नीचे टोटल अमाउंट के साथ वो अमाउंट जुड़ गया है। इसके बाद C G S T, S G S T and grand total amount भी ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो चुका है। तो दोस्तों ये हो गया मेरा फुल्ली automatic invoice. अब इसका प्रिंट कैसे आएगा इसको आपको दिखाते हैं। इसके लिए आपको कंट्रोल पी प्रेस करना है। तो ये देखिए बिल्कुल ऐसा ही प्रिंट आउट इसका आएगा। अब इसको आप इजीली प्रिंट करके अपने कस्टमर को इजीली दे सकते हो।
तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Excel में fully automatic invoice को बना सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.